कल हमने किया था वरन के से कहते हो और अलंकार के से का आज का हमारा टोपिक है क्ल कि से कहते हैं और मीड की से कहते हैं। संगीत को सजाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है कि बारा फिर सुने का चार रे आपको इन स्वार्णे के लिए दोबारी गहीं है क्लास कि बता चुकम हैdr क Ör р waffle जो है कड प्राचिन का यह परकार है जिसे असा तंत्र नाम दे दिया संगीत को सजाने सवारने के लिए इसका प्रियोग किया जाता है यह एक अलंकारिक प्रिवास है और इसका प्रियोग संगीत को सजाने सवारने के लिए किया जाता है यह पढ़ते हैं कण किसे कहते हैं और मीड किसे कहते हैं तो आज के हमारे दो टोपिक हैं कण और मीड कन जब किसी एक सवर को मूल सवर मान कर उसके आगे या पीछे के सवरों को थोड़ा सा सपर्स किया जाता है तो क्रिया को कण कहते हैं कण सवर मूल सवर के ठीक आगया पीछे का सवर होता है यह सवर मूल सवर से दूर का सवर भी हो सकता है परंतु मूल सवर से कण सवर की दूरी जितनी अधिक होगी उतना ही कण सवर का लगाना मुश्किल हो जाएगा कण क्रिया को करते समय ती सिगर्टा का प्रियोग करना पड़ता है अगर कण सवर की दूरी मूल सवर से जादा होगी तो यह क्रिया सिगर्टा के साथ नहीं हो सकती नहीं हो पाईगा और फिर कण और मीड़ मेंतर करना मुश्किल हो जाएगा कन क्रिया ये कलंकारिक क्रिया है इसका विजस्य मात्र संगीत की रष्टना को सजाना वैसा वारना है कन क्रिया धो प्रकार से होती है अनुलगन पूरो लगन कन और अनुलगन कन पहले पूरो लगन कन आएगा बाद में अनुलगन कन आएगा अनु लगन कन में मूल सवर के पीछे का सवर कन सवर के रूप में प्रयोग किया जाता है तदा पूरो लगन कन में ठीक उसके आगे का सवर कन के रूप में प्रयोग किया जाता है अर्थात वै कन सवर जो मूल सवर से पहले लगे वो पूरो लगन कन सवर हो गया वै कन सवर ज एक पर लिखा जाएगा आज कर जाएगा था को इस परकार लिखा जाएगा अगुंपल कंड कर दो लिखा जाए है का अगया पीछ के सवर को स्परस्मात्र करता है कण सवर के लाता है कण सवर को सपर्सवर भी कहते हैं कण के पुरियोक से संगीद में रंजकता और में वीचितरता आती है अगली डैफिनिशन है आपकी मीड किसे कहते है मीड किसी वही चार लाइन इसमें भी आपको एड करनी है वही चार लाइन कौन सी मीड में वही चार लाइन एड करनी है मीड प्राचविन गमक का एक परकार है जिसे अवसावतन तरणान दे दिया गया है संगीद को सजाने सवारने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है क्योंकि एक अलंका सांगीत को अलग करती है और स्रेष्ट बनाती है आई ये मीडी की पिरवासा पड़ते हैं किसी भी किसी भी सवर में तीन या चार सवरों तक आगे या पीछे को मलता है इसा दवनी को दवनी को बिना खंडित बिना तोड़े दिना खंडित किये उचान करने की किरिया को या गाने की किरिया को मीड कहते हैं तो बड़ा फेर सुनिए किसी भी सवर से तीन चार सवर किसी भी एक सवर को मूझ सवर मान कर तीन-चार सवर आगे या तीन-चार सवर पीछे को मलता सहीत दवनी को बिना खंडित किये बिना तोड़े उचारण करने की किरिया को मीड कहते हैं मीड का प्रियोग गाने में तो किया ही जाता है इसके अलावा तार के वादे यंत्रों मे इस सवर में मीड शुरु करनी है उस सवर से दूसरे सवर की दूरी जितनी अधिक होगी उतना ही मीड का लगाना असान होगा एंड की मूल सवर से मीड सवर की दूरी अधिक होगी तो लगाना असान होगा अगर नस्दीक हुआ आगे बढ़िएगा लगाना असान होगा और यह दूरी यह दिक कम होई होती है तो मीड का लगाना कठिन हो जाएगा और फिर कण और मी तक की मीड दिखाई गई लेकिन गाते समय इनसे इसे ऐसे बोला जाएगा पाधा नीसा लेकिन लिखने में कैसे लिखा जाएगा ऐसे पाधा और सा की मीड बीच के सवर नहीं दिखाई देंगे लिखते समय इंडिकेशन जो हम लिखेंगे चिन लगाएंगे तिस तरह से लग प्राचीन गमक का ही एक परकार है इसका प्रियोग करके अधिकतर गायक और वादक अपने संगीत को सुंद्र और मधूर बनाने की कोशिश करते हैं अर्थात संगीत में जितनी भी रंजेक्ता आप कोमलता देखते हैं उसका कारण मीड़ी होता है तो हम हम सिंपल त्रिक्षा से उचारण करते है या किसी भी सवर का या कोई भी हम सरगम गाते है कुछ गाते हैं सिंपलिगाया जैसे साइब चारण कैसा कर आप द्री अर्य करें कैसे तो अरे करें कि मापा दानीशा सानीदा पामागा रेसा सार गारे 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 सा गामादानीशा मापा दानीशा गामागारे सा इस तरह से चलड़ क्या जाएं तो बहुत आती सुन्दर लगते हैं इसमें गमक और मीढ का दोनका और इसमें प्रयोग है तो मीढ से संगीत में रंजगता आती है को मलता आती है और मीड के प्रियोग से संगीत में जो अदुबतता आती है, जो विचितता आती है, जो सवरों का आकरशन बनता है, इसे ही संगीत में आकरशन उत्पन होता है, संगीत बड़ा सुंदर और अच्छा लगता है, हम कोई भी गाणा गाते है, तो उसमें कोई भी भजन यागीत के आते हैं तो इसमें मीड कण मीड खटका मुर्कियादी का प्रियूग होता है जिसकी विज़े से संगीत में आकर्षन उत्पन होता है तो इस तरह से आपको कण और मीड की परिवासा अच्छे से व्याद करने हैं लिख कर देखनी है आप सबीस चीज को अच्छे से दोने की हिएदी डाट